दोस्तों कैसे आप सब? दोस्तों आज की इस क्लास में हम आपके लिए लेकर आए हैं मेज़रमेंट लेने की वीडियो। मेज़रमेंट मतलब किस तरीके से लिया जाता है। तो आज की इस क्लास में हम आपको बताएंगे कंप्लीट मेज़रमेंट, जो शर्ट का मेज़रमेंट होता है उसका क्या प्रोसेस होता है, क्योंकि ये वीडियो जो बना रही है, ये ये क्लास जो हम चला रहे हैं वो biginner के लिए चला रहे हैं, जो अभी नए नए सीख रहे हैं। तो जो मेरी पुरानी मेजरमेंट वाली video में उसके अकॉर्डिंग नहीं बताऊंगा, वो थोड़ा डिफिकल्ट होता है, वो आगे चल के आपको समझा दिया जाएगा उसका क्या हिसाब होता है। जो मेरी पुरानी अगर आपने देखी है, अगर नहीं देखी तो आप ये वाली मेजरमेंट वाली वीडियो देखो। तो इसमें मैं बेसिक मेजरमेंट लेना बताऊंगा और उसी के हिसाब से मैं नेक्स्ट क्लास में आपको cutting का भी तरीका बताऊंगा, शर्ट का किस तरीके से हमने उसको कट करना होता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, BEL icon को भी प्रेस कर ले, ताकि आने वाली वीडियो की notification सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो ये देखिए, जैसे कि ये बॉडी है, अभी इस पर हमने कम्प्लीटली साइज़ लेना है शर्ट का। प्लाजो का मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ और प्लाजो का इस पर पॉसिबल भी नहीं होता है, तो मैंने प्लाजो के अपनी क्लास में डाला हुआ है मेजरमेंट किस तरह लेना। अभी हम बात कर रहे हैं शर्ट की, क्योंकि हमने शर्ट से आपको सिखा के चलना है, तो उसका हम देख लेते हैं सबसे पहले। देखो कोई भी आपके पास क्लाइंट आया या आप जब भी किसी का साइज़ ले रहे हो, simple सा है, आपने क्या करना, सबसे पहले आपने लेंथ चेक करनी है। इंची टेप को ये वन टू थ्री वाला जो हिस्सा है दोस्तों, ये हम इस तरीके से रखेंगे। उसके बाद इंची टेप को हमने यहाँ डालना सेंटर पे, यहाँ पर ना यहाँ आपने इंची टेप रखना है, यहाँ पर ना ही यहाँ पर रखना है, ये सेंटर में रखना है। और अगर हम प्लाजो की लेंथ ले रहे हैं या पैंट की लेंथ ले रहे हैं या शरारे की या गरारे की, तो इन पे क्या होता है, ज़्यादातर लंबी चलती है लेंथ, ठीक है। अगर ले रहे हैं हम सलवार पर, जो खुली सलवार होती है जिसको सेमी पटियाला या पटियाला बोलते हैं, उस पर चलती है शॉर्ट, ठीक है जी। तो हमने जो लेंथ लेनी है अभी वो लेनी है सलवार सूट के, सॉरी प्लाजो, प्लाजो के, क्योंकि मैंने प्लाजो पर आपको stitching करना बताया, तो उसके बाद में क्या शर्ट का साइज़ आपको बताऊंगा। तो प्लाजो या पैंट जो होती है उस पर हमने लंबी लेंथ जो होती है शर्ट की वो लंबी लेनी होती है, तो उसके अकॉर्डिंग मैं आप, आपको मेजरमेंट बताऊंगा कैसे लेना है। देखिए जो हमारी नी होती है, यानी कि जो घुटना होता है यहाँ पर, ये जब भी हम पैंट या प्लाजो बना रहे हैं तो इससे कम से कम चार पाँच इंच तक हम नीचे रखेंगे। आप आइडिया ले लो, एक जो भी कस्टमर है, नी से पाँच इंच आपने नीचे रखना है इंच टेप। मान लीजिए ये आपकी नी है, ये देखिए ये हिस्सा जैसे कि मेरा नी का है, तो इंची टेप आपका यहाँ से कम से कम पाँच इंच नीचे जाना चाहिए इस तरीके से। ये देखिए कम से कम बता रहा हूँ मैं आपको, पाँच इंच नीचे जाएगा तो आपकी पैंट की जो लंबाई है वो निकल के खुद ब खुद आ जाएगी। बाकी आपको क्लाइंट भी बता देता है कितनी लेंथ वो पहनता है। तो अगर क्लाइंट नहीं बताता, आपने लेनी है, उन्होंने बोला आपसे कि आप खुद ही ले लो पैंट के ऊपर कितना ठीक रहता है, तो आपने क्या करना, पाँच से पाँच या छः इंच तक आप नी से नीचे ले जा सकते हो। तो उसके अकॉर्डिंग हमने ये लंबाई ले लेनी, इंची टेप ऐसे रखना है हमने। सबसे पहला simple सा है, जैसे कि इसकी लेंथ ले लेते हैं हम, यहाँ से रखेंगे, इंची टेप यहाँ आना चाहिए इसके ऊपर बस्ट के, और इस तरीके से लेंथ ले लेंगे जितनी भी हमें लेंथ चाहिए। तो यही हमें लेंथ का पता लग जाएगा और यहाँ से हमें दिख जाएगी कि इंची टेप हमारा कहाँ पर जा रहा है, नीचे कितने इंच नीचे जा रहा है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी लंबाई, जैसे कि इसकी लंबाई आ रही है फोर्टी फाइव। तो आपके आप जिसका भी साइज़ लोगे उसका आपको जब साइज़ लोगे उससे पता लग जाएगा उनको कितनी लेंथ पहननी है। तो लेंथ का हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद दोस्तों हमने लेना होता है तीरा।
तो ये हमारा देखिए तीरा है ये। तो तीरे का साइज़ कैसे लेंगे हम, ये देखिए सिंपल साइज तीरे का जो निशान होता है, ये देखिए ये जो डाउन जहाँ पर हमारा जारी है कंधी, ये देखिए ये ये जो होता है हमारा तीरा, ये होता है। तो जब भी साइज़ लेते हैं हम फुल तीरे का ही साइज़ लेते हैं किसी भी चीज़ में। सिंपल सा आपने ये तीरे का साइज़ ले लेना है फुल। तो जैसे कि यहाँ से चेक करेंगे हम यहाँ तक, तो इसका जो दोस्तों तीरा आ रहा है वो आ रहा है पंद्रह इंच। ये देखिए ये पंद्रह इंच पर आ रहा है। मैंने इंची टेप यहाँ पर रखा बिल्कुल लास्ट पॉइंट पे। अगर आप मेरे शोल्डर देखोगे तो कहाँ कहाँ पर आएगा साइज़, तो जहाँ से ये ढलना शुरू हो रहा है ना तीरा हमारा, वहाँ पर मेरा साइज़ आएगा तीरे का। ये जो हड्डी होती है ना, यहाँ पर साइज़ नहीं लेना होता है। यहाँ पर एक हड्डी होती है, यहाँ पर साइज़ नहीं लेना है, जो डाउन वाला हिस्सा है वहाँ पर साइज़ लेना। क्योंकि जब आप यहाँ पर साइज़ लोगे, ये यहाँ पर साइज़ लोगे हड्डी पर, ये जो एक हड्डी होती है, तो इससे क्या है, ये जो बाजू होती है ना दोस्तों, ये बाजू, बाजू में ये वाले झोल आते हैं आपके जब आप तीरा छोटा लेते हो, ये इस तरीके से झोल पड़ते हैं यहाँ पर स्लीव्स में। तो तीरा जो आपने लेना वो फुल लेना है, यहाँ जहाँ से डाउन हो रहा है तीरा। तो तीरे का साइज़ आपको पता लग गया, और तीरे का साइज़ हमने इस तरीके से लेना है। ये देखिए यहाँ से रखेंगे ऐसे, तो बिल्कुल ऊपर भी नहीं जाना हमने, ठीक है, इस तरीके से जाना, क्योंकि कपड़ा हम इसी तरीके से नापते हैं। तो ये जैसे कि पंद्रह इंच आ गया हमारा तीरा। उसके बाद आपने क्या करना है, तीरा लेने के बाद आपने जहाँ से आपने तीरा चेक किया है ये हिस्सा, तो यहीं से हमने क्या करना है, इंची टेप रखना है और बाजू की लंबाई ले लेनी है। जैसे कि सत्रह लेनी है, अट्ठारह लेनी है, उन्नीस लेनी है, जितनी भी उन कस्टमर को चाहिए लें तो उतनी लंबाई ले लेनी है। उसके बाद आपने मोरी चेक कर लेनी है, जैसे कि मैं यहाँ पर चेक करके दिखा देता हूँ। बाजू की जो मोरी होती है दोस्तों, वो कम से कम इतनी लूज़ लेनी होती है। ये देखिए कम से कम इतनी लूज़ होनी चाहिए आपकी बाजू। यानी कि मैं आपको अगर आइडिया बताऊँ तो अगर कलाई को हम टाइट करके ना, नाप लेंगे तो आपने उसमें दो इंच ऐड करना है। कलाई की फिटिंग पूरी ले ली हमने, उसमें अगर दो इंच ऐड करेंगे तो आपकी बाजू की जो मोरी है वो बिल्कुल सही आएगा साइज़ निकल के। जब उसको पहना जाता है तो वो बिल्कुल फिटिंग ठीक आती है, ना फंसती है यहाँ पर फोल्ड करने से, और ना ही टाइट होती है ज़्यादा, मतलब लूज़ होती है। तो कलाई को अगर फिटिंग से नापोगे हम तो उसमें आप दो इंच ऐड कर लो, फिटिंग से नाप के दो इंच ऐड करोगे तो आपका मोरी का साइज़ निकल जाएगा। ठीक है, ये हो गया बाजू का साइज़ ले लिया। उसके बाद हमने मोरी का साइज़ ले लिया। उसके बाद हमने लेना है आर्म होल का साइज़, इसको हम आर्म होल बोलते हैं। इसका साइज़ लेना हमने ये इस तरीके से राउंड करके, ये जो अंडर आर्म्स होते हैं यहाँ पर इस तरीके से हमने राउंड साइज़ ले लेना है। जैसे कि मैं इस पर ही बता देता हूँ, इसको आपने ना टाइट लेना ना लूज़ लेना है दोस्तों, कुछ इस तरीके से साइज़ लेना है इसका। ये देखिए, तो हमारा जो साइज़ आएगा आर्म होल का, आर्म होल का साइज़ आ जाएगा। मैं एक बारी साइज़ रिपीट कर देता हूँ आपको। सबसे पहले लंबाई, उसके बाद तीरा लेना है, उसके बाद बाजू की लंबाई, बाजू की मोरी, आर्म होल का साइज़ हो जाएगा हमारा। ठीक है, ये हमारा बॉडी ऊपर का साइज़ हो गया। अभी दूसरे पे आ जाते हैं हम यहाँ पर। तो इसमें क्या है दोस्तों, हमने ये वाला साइज़ नहीं लेना, क्योंकि आप ये biginner के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आपने ये अपर बस्ट का साइज़ नहीं लेना है। आपने क्या करना है, सिर्फ बस्ट का ही साइज़ लेना है ताकि आपको ईजी रहे। आपने बस्ट का साइज़ लेना सैंतीस, पूरा फिट करके, ना टाइट ना लूज़ बस्ट। उसके बाद कमर, जहाँ जहाँ पर गहरा हिस्सा होता है कमर का, वहाँ पर साइज़ ले लेना है।
जैसे कि उनतीस आ रहा है, ये भी बिल्कुल टच लेना बॉडी साइज़। उसके बाद जहाँ पर हिप आ रही है, अब आप बोलोगे हिप कहाँ पर आनी आ रही है, तो हिप जो कलाई होती है ये हमारी, जहाँ पर ये बिल्कुल इस तरीके से देखिए, जहाँ पर ये जा रही है, ये टकने वाली हड्डी होती है हमारी, वहाँ पर हमने स्लिट खोलने होते हैं। तो वहीं पे हमारी जब आपके सामने क्लाइंट खड़ा होएगा तो जहाँ पर आएगा ये, आपने वहीं पर ये हिप नापनी है, ये देखिए। तो इस तरीके से हिप का साइज़ ले लेंगे हम, तो जैसे कि इसका उनतालीस इंच आ रहा है, ठीक है। उसके बाद आपने एक साइज़ इसमें ऐड करना है, वो क्या है, ये वाला साइज़ आपने ले लेना है हिप नापने के बाद। ये देखिए आपने वे ये डट पॉइंट भी आपने अभी आपको ज़रूरत नहीं है साइज़ लेने की, तो आपने क्या करना है, इस तरीके से नापना है, यहाँ से इंची टेप रख के क्या आपका जो कमर है वो कहाँ पर आ रहा है। जैसे कि साढ़े चौदह इंच पर कमर आ रहा है, जो कि हमने भी साइज़ लिया था यहाँ पर। उसके बाद आपने स्लिट कहाँ पर खोलने हैं, तो जैसे कि तेईस इंच पे इसके स्लिट खुलेंगे यहाँ पर, जहाँ से आपने वो राउंड लिया था वहीं पर आपका स्लिट भी खुलेंगे। तो ये साइज़ चाहे आप पहले ले सकते हो चाहे बाद में ले सकते हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट ये साइज़ आपके पास होना ज़रूरी है, ठीक है। नहीं तो आप जब cutting में आपको बताऊंगा तो आप ये मुझसे मालूम करोगे भैया आपने कमर किस हिसाब से उतारी है और हिप का निशान किस हिसाब से लगाया है। तो इसलिए मैंने दो साइज़ आपको बता दिए, एक ये कमर कितने इंच पर आ रही है इसकी कस्टमर की, और हिप कितने इंच पर आ रही है। तो ये दो साइज़ आपने नोट कर लेने। मैं साइज़ दोबारा रिपीट कर देता हूँ ताकि आपको याद रहे। सबसे पहले लंबाई लेंगे हम, उसके बाद तीरा लेंगे हम, उसके बाद बाजू की लंबाई लेंगे, फिर बाजू की मोरी लेंगे राउंड वाली, फिर आर्मोल का साइज़ लेंगे, ये वाला आर्मोल का साइज़, ठीक है। फिर उसके बाद बस्ट का साइज़ लेंगे, फिर वेस्ट का साइज़ लेंगे, फिर लेंगे हिप का साइज़, ठीक है। फिर लेंगे हम कमर हमारी कितने इंच पर आ रही है वेस्ट, और हमारी हिप कितने इंच पर आ रही है। तो ये साइज़ हो गया हमारा। अभी इसके बाद क्या करना दोस्तों, हमने लेना है फ्रंट का जो गला है वो कितना डीप रखना है, ये साइज़ लेना ही है आपने, इसके हिसाब, इसके बिना आप cutting नहीं कर सकते हो, तीरे का तीरे का हिसाब आपको समझ ही नहीं आएगा। तो आपने फ्रंट का गला कितना रखना है, जैसे कि हम साढ़े सात रखते हैं तो आपने इंची टेप ऐसे ही रखना है डाउन। देखो जहाँ से हमने लंबाई ली ना वहीं से फिर सारे साइज आएंगे हमारे, डट पॉइंट का भी साइज़ वहीं से ही आएगा, लंबाई भी वहीं से ही आएगी, गला भी हमारा इसी जगह से आएगा, सारी चीज़ें हमारी इसी जगह से आएगी, क्योंकि यहाँ पर कंधी रेडी आती है हमारी। तो साढ़े सात यहाँ से गला रखेंगे हम इसी तरीके से क्रॉस। ऐसे ही जब हमने बैक से नापना है तो बैक से भी क्या करेंगे हम, वहीं से इंची टेप रखेंगे और इसी तरीके से हम लेंगे, जैसे कि हम इसका आठ इंच रख लेते हैं बैक से डीप। तो इस हिसाब से क्या होता है दोस्तों, ये हमारी बेसिक साइज़ होता है बॉडी का, जो कि आपको ज़रूरत पड़ता है cutting करने के लिए। आपने कोई घेरे का अलग से साइज़ नहीं लेना, वो मैं आपको cutting में समझा दूंगा किस तरीके से कट करना है। आप ये जो मैंने बेसिक साइज़ बताया आपको वो ले लेना है आपने। तो आपको अगर ये वाला बेसिक साइज़ लेना आ जाता है, उसके बाद मैं आपको जब cutting बताऊंगा तो आपको समझ आ जाएगा कि मैं कौन सा साइज़ का निशान कैसे लगा रहा हूँ, किस तरीके से उसको आपको बता रहा हूँ, ताकि आपको cutting करते टाइम मेज़रमेंट का सारा सिस्टम समझ आए। तो आप इसको याद भी कर सकते हो, मेज़रमेंट जो होता है, हिप किसको बोलते हैं और डट वेस्ट पॉइंट किसको बोलते हैं, हिप पॉइंट किसको बोलते हैं, आर्म होल किसको बोलते हैं, क्योंकि आप नए हैं, जो नए लोग सीख रहे हैं अगर उनको नहीं पता तो ये चीज़ नोट कर लो अपनी डायरी में जो जो चीज़ें मैंने बताई है। तो दोस्तों ये हमारी शर्ट का साइज़ होता है ऐसे ही। तो वीडियो आपको अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मैं दोस्तों कल नेक्स्ट क्लास में मिलता हूँ cutting के साथ, आपको उसमें मैं लूजिंग का भी तरीका बताऊंगा, लूजिंग किस हिसाब से निकालनी होती है, बॉडी साइज़ में किस हिसाब से लूजिंग लेनी होती है हमें। जैसे कि अब अभी तो हमने बॉडी फिट साइज़ लिया तो इसे cutting करते हम कितने इंच पर लूजिंग कर, करके हमने cutting करना है। और शर्ट का साइज़ का भी मैं आपको बता दूंगा कि शर्ट का जो साइज़ होता है वो कैसे लेना होता है, मतलब जो रेडी साइज़ होती है हमारी शर्ट बनी हुई होती है उसका साइज़ हमने कैसे लेना होता है। तो दोनों में फ़र्क होता है, बॉडी साइज़ में अलग अलग हिसाब होता है और जो शर्ट से हम लेते हैं बना हुआ जो सूट होता है उससे जो नाप निकालते हैं उसका हिसाब अलग होता है। तो उसका भी मैं आपको अलग से बता दूंगा। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ इसे किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।